नमो नमः। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नुमः। Chidakash Dhyan चैनल में आपका स्वागत है। ये वीडियो आपके आध्यात्मिक प्रगति के लिए मैं बना रहा हूं और आप लोगों का प्रश्न भी आता है तो उसका मैं जवाब देने के लिए प्रयत्न करता हूं। बहुत से प्रश्न आए और मैंने बहुत लोगों को प्रेम भाव से जवाब दिया। आज एक प्रश्न हम लेते हैं, उसका मैं जवाब देने की कोशिश करता हूं। guruji, क्या गर्ल्स और लेडीज गीता पाठ कर सकते हैं? क्योंकि बड़े लोग का कहना है कि लेडीज को गीता नहीं पढ़ना चाहिए। अभी ये जो प्रश्न है उसको मैं क्रूशियल शब्द बताता हूँ। क्रूशियल का मतलब है कि अपना जो भारतीय संस्कृति है उसमें do and don'ts बहुत है। कभी कोई अच्छी भी बात होती है, कभी कोई बात ऐसी जो होती है लोग समझे नहीं है। मगर जब भगवत गीता की बात आती है तो मैं अभी आपको बताता हूँ कि ये जो मैं यदि आपको जवाब दूं, इसके अलावा जो संतों ने क्या बोला है वो मैं आपसे बताता हूँ। तो बहुत से संतों हो गए, सिद्ध पुरुष हो गए, इसमें हम लोग जो शंकराचार्य जी थे उन्होंने हमको सब लोगों को जो बताया वो हमको सुनना चाहिए। उन्होंने क्या बताया? गेयं गीता नाम सहस्त्रम ध्येयं श्रीपति रूपमजस्त्रम नेयं सज्जन संगे चित्तम देयं दीन जनाय च वित्तम। वो बताते हैं कि हर एक व्यक्ति को गीता का पाठ करना चाहिए। भगवान शंकराचार्य ने भी आपको बताया कि भाई आपको गीता जी का पाठ करना चाहिए। यदि मैं बोलता तो एक प्रश्न उठ जाता कि guruji आप ऐसे क्यों बता रहे हो। अभी मैं दूसरी बात बताता हूँ। ये जो भगवत गीता है तो अपने वेदों में दो प्रकार के श्लोक होते हैं। एक होता है वेदोक्त और दूसरा होता है पुराणोक्त। अभी मैं जो वेदोक्त एक श्लोक बोलता हूं जिसे आप सुनिए। हरि ओम ओम भूर्भुवः स्वः ओम तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ये जो हुआ वेदोक्त हुआ। अभी पुराणोक्त क्या होता है तो भगवत गीता जो है उन्होंने भी बताया है, तो मैं उसका जो श्लोक है पहला ही श्लोक ऐसे मैं बोलता हूं, आपको एकदम मजा आ जाएगी, जिसे अनुष्टुप छंद है। विष्णु सहस्त्र पाठ यदि आपने सुना है तो उसमें क्या है? यस्य स्मरण मात्रेण जन्म संसार बंधनात् विमुच्यते नमस्तस्मै विष्णवे प्रभ विष्णवे। ये जो है वो अनुष्टुप छंद होता है। अभी मैं दूसरा श्लोक बोलता हूं।
धृतराष्ट्र बोलते हैं, पूछते हैं अपने मित्र जो है संजय को, क्या बोलते हैं? धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुत्सव मामका पांडवाश्चैव किम कुर्वन्तु संजय। ये जो श्लोक है, ये सभी जो श्लोक है तो आप समझ लेना कि ये कोई छंद है। तो छंद में ऐसा, अभी मैं दूसरा श्लोक बोलता हूं, आप सुनिए। शक्रादय सुरगणा निहतेति वीर्ये तस्मिन् दुरात्मनि सुरारिबले च दिव्या तान्तुष्टुवो प्रणतिनाम्रशिरोधरांसा वाग्भी प्रहर्ष पुलकोद्गम चारुदेहा। अभी देखो, ये विविध प्रकार के छंद है। तो जो प्रश्न उठ जा, उठ जाता है कि ये जो वेदोक्त मंत्र है उसमें ध्यान रखना पड़ता है। जैसे अभी क्या है कि कोई तबला बजाता है तो उसके सामने आप तबला बजाएंगे तो उसका रिदम टूटेगा। इसलिए जो प्रकृति है, यदि आप एक, यदि आपके कोई आसपास में आपका कोई परिचय जो मिलिट्री में है ऐसा, तो उनको पूछ लेना कि जब आप मिलिट्री है तो ब्रिज को क्रॉस करने का होता है, ऐसा समझ लो। तो क्या आप रिदम में means one two one two one two left right left right ऐसे करके आप ब्रिज को ऐसे क्रॉस कर सकते? तो वो बोलेगा नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। बोलते क्यों? उसका मतलब ये रहेगा कि ऐसा सुना है ऐसा कि ये जो चीज है तो रिजोनेंस क्रिएट the vibration, और कभी-कभी ब्रिज टूट भी गया है, ऐसा आपको कोई मिलिट्री में रहेगा उससे आप पूछ लेंगे तो मालूम पड़ेगा, रिजोनेंस होता है। इसलिए जो वाइब्रेशन की एक थियरी होती है, तो ये जो ऋषि मुनि जानते थे। अभी जो मैं दूसरा श्लोक बोलता हूं, आपको आश्चर्य रहेगा कि ये जो श्लोक है वो उसमें छंद है, वो जरा टिपिकल है। देखो, शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वंदे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। तो ये जो भगवत गीता है वो अनुष्टुप छंद में है। जो अनुष्टुप छंद है वो सभी कोई बोल सकते हैं। यदि बोलना नहीं होता सुनो तो भगवान शंकराचार्य नहीं बताते गेयम गीता नाम सहस्रम। तो मैंने जब बड़े आदमी का नाम दे दिया कि उन्होंने बताया है। और ये जो बात है आप लास्ट में देखेंगे तो भगवान जो है तो पूरा ज्ञान देने के बाद, जैसे कोई आदमी है तो एक श्लोक में बताता हूं, उसमें लिखा है यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धन तत्र श्री विजयोर्भूति ध्रुवानीतिर्मतिर्मम।
तो कभी-कभी क्या होता है, इसलिए मेरी तो सब आ, जो भी बहनें हैं उसे रिक्वेस्ट है कि यदि घर में कोई विरोध नहीं है, सुनो, तो आप Gita का पाठ कीजिए। यदि कोई विरोध है तो क्या रहता है कि मैं लोगों को बताता हूं कि विरोध जो होता है तो सर्वे साम विरोधेन, हमको तो प्रभु की प्राप्ति करना है। तो भगवत Gita का ज्ञान जो है तो मैं आपको एक मंत्र में बताता हूं, ओम, उसमें सब ज्ञान आ जाता है। फिर दूसरा मैं श्लोक बोलता हूं ओम नमः, उसमें सब ज्ञान आ जाता है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, उसमें भी सब ज्ञान आ जाता है। ओम नमो नारायणाय, उसी में सब ज्ञान आ जाता है। तो यदि कोई बुजुर्ग ने आपको बोल दिया है तो समझ लो परमात्मा की मर्जी है। अभी आप 700 श्लोक पढ़ेंगे तो क्या है, चित्त जो रहता है, मैं से ऐसे समझाता हूं, जैसे चित्त है तो एक श्लोक बोलते हैं तो चित्त का जो मूवमेंट होता है ना, तो योग चित्त वृत्ति निरोध। तो यदि उन्होंने ना बोला है तो भी उनका भला है। तो आप एक मंत्र लीजिए और ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेव, ऐसा बोलिए। यदि वो सहमत हो जाते, उनको मेरा वीडियो बताइए कि देखो शास्त्र में तो लिखा है। अभी जो गार्गी जी थी वो भी वेदज्ञ थी। वेदज्ञ का मतलब वो पूरे वेद जानती थी, वो तो ऐसा नहीं कि भाई वो पुराणोक्त जानती थी, वो तो जैसे वेदोक्त मंत्र जो होते हैं, जैसे अभी मैंने पहले बोला, तो ऐसा जो था हरे हे अम्मा, ऐसा करके भी मंत्र जानती थी। तो पहले जमाने में ऐसा था। तो आप जो, आपने जो मुझे प्रश्न पूछा है कि इसलिए मैं बताता हूं कि जब विरोध नहीं होता है, सुनो, तो सभी चीज कीजिए। यदि घर में विरोध है तो क्या आप संघर्ष करेंगे? अपना संघर्ष में टाइम मत निकालो। क्या होता है कि मैं लोगों को बताता हूं, एक भाव होता है और एक दुर्भाव होता है, तो दुर्भाव को प्रकट मत करो। इसलिए यदि आपके घर में आसपास के वातावरण में यदि अनुकूल है तो भगवत Gita का पाठ करो। और यदि आपको मना करते हैं, सुनो एक बताता हूं, तो पाठ में क्या होता है, पाठ का जो पाठ में आपको बीज दे देता हूं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, तो उसका पाठ कीजिए। वो Gita का ज्ञान, अभी आपको आश्चर्य रहेगा कि कण कण में नारायण है। एक मैं मंत्र बोलता हूं वेदों का, आपने भी सुना होगा, ईशावास्यम इदं सर्वं यत्किंचित् जगत्यां जगत् तेन त्यक्तेन भुंजीथा माग्रत कस्य स्विद्धनम। ये जो गायत्री मंत्र है वो जो है उसमें कोई नीति नियम कुछ था वेदोक्त पुराणोक्त का, मगर ये जो Gita में है तो ऐसा मुझे नहीं लगता है कि कोई नहीं पाठ कर सकता है। मगर यदि आपको मैंने दो बातें बताई कि मेरा जो काम है, मैं गुरु हूं, इसलिए संघर्ष को बढ़ाता नहीं हूं। इसलिए यदि आप अपने जो आजू बाजू वाले जो बुजुर्ग है उसको मेरा वीडियो देखे और बोले ये जो guruji है वो हमको काफी ज्ञान दे रहे हैं और उन्होंने बताया कि यदि आप करेंगे तो कोई नुकसान नहीं है, यदि वो सहमत हो जाते हैं तो आप रोज Gita का पाठ कीजिए। मैं तो बताता हूं हर एक आदमी को, ये जो भगवत Gita है उनमें बहुत ज्ञान है।
अभी देखो समत्वम योग उच्यते, वो बहुत ज्ञान है। यदि भगवत Gita किसी ने पढ़ लिया, देखो बड़े बड़े लोग हैं ना, वो लोग भगवत Gita के पाठ करते रहते हैं और उनमें ये जो बात है तो मुहुर मुहुर Gita को आप जैसे ही बोलते जाएंगे, उसमें पाठ करते जाएंगे तो आपके अंदर की चेतना जागृत होती है। इसलिए आपका जो प्रश्न था तो मैं इतने में इतना बता देता हूं। तो अभी सारांश क्या है, तो यदि सर्वेषाम अविरोधेन तो आप Gita का पाठ कीजिए। यदि कोई बताते कि नहीं विरोध है, जैसे ना बोलते तो फिर मंत्रोच्चार कीजिए। ज्ञान है आपका, मतलब क्या है? मैं लोगों को पूछता हूं what is your aim? Aim है हमको प्रभु की प्राप्ति करना है, तो प्रभु की प्राप्ति कैसे भी हो जाएगी, तो आप शुरू कीजिए। और भगवत Gita यदि आप पढ़ते हैं तो मेरे लिए बहुत अच्छा है। मैं तो, मेरा जब प्रवचन होता है और एक मेरा मित्र है, उन्होंने मुझे ढेर सारी Gita का Gita दिया है, Gita जी बोलते हैं हम लोग रिस्पेक्ट से ऐसा, तो वो जो बुक्स है मैं सभी को फ्री देता हूं, ऐसा समझ लो। और लोगों को बताता हूं रोज एक, एक पेज या एक मंत्र कीजिए। तो आपको भी मैंने इतना बताया। आपका शुभ हो, कल्याण हो, मंगल हो। May God bless you. आनंद में रहो, मौज में रहो, हर हाल में खुश रहो। Enjoy every moment of the life. May God bless you.